चीन में आयोजित हो रहे एशियन गेम्स में भारत के खिलाड़ियों के पदकों की संख्या 100 हो गई है। भाजपा सांसद राज्यवर्धन सिंह राठौड़ ने देशवासियों को बधाई देते हुए और पीएम मोदी को धन्यवाद देते हुए कहा कि साधन और सुविधाएँ देश देने पर भारत सरकार ने कोई कमी नहीं छोड़ी है। उन्होंने कहा कि पीएम मोदी लगातार खिलाड़ियों का उत्साहवर्धन करते हैं। उन्होंने कहा कि ऐसे खेलों में भी पदक आ रहे हैं जिसमें आज तक पदक नहीं आए थे।
गेम्स जो अभी चाइना में हो रहा है उसमें भारत के खिलाड़ियों की पदकों की श्रृंखला सौ पार हो गई है। भारत के हर नागरिक को बहुत बहुत बधाई, माननीय प्रधानमंत्री जी को धन्यवाद और बधाई। हर अंतर्राष्ट्रीय खेल के अंदर भारत की जो पदकों की श्रृंखला है, संख्या है, वो बढ़ती जा रही है और भारत के अंदर एक आत्मविश्वास, खिलाड़ियों के अंदर एक आत्मविश्वास है, उसके साथ वो प्रदर्शन कर रहे हैं। साधन और सुविधा के अंदर भी भारत सरकार ने कोई कमी नहीं छोड़ी है, चाहे वो टारगेट ओलंपिक पोडियम के माध्यम से हर तरह की ट्रेनिंग, दुनिया के किसी भी छोर के अंदर ट्रेनिंग, हर तरह की सुविधा, मेडिकल सुविधा और साथ साथ जेब खर्च भी खिलाड़ियों को दिया जा रहा है। वहीं खेलो इंडिया की जो योजना है उससे एक जो युवा प्रतिभा है उसको आगे आने का एक अवसर मिल रहा है। माननीय प्रधानमंत्री जी लगातार खिलाड़ियों का उत्साहवर्धन करते हैं, चाहे खेल से पहले, खेल के दौरान और खेल के बाद में। ऐसे खेलों में भी पदक आ रहे हैं जिसमें आज तक पदक नहीं आए थे। खासतौर से एथलेटिक्स के अंदर भारत बहुत शानदार प्रदर्शन कर रहा है जो पहले नहीं कर पाता था। हर खेल के अंदर जो खिलाड़ी है उनका प्रदर्शन शानदार हो रहा है। आने वाले समय के लिए एक बहुत अच्छा एक परिदृश्य हम देखने को, हमें देखने को मिल रहा है।